बच्चों, आज हम लोग डिस्कस करेंगे जीके में रिवाइज करेंगे डोमेस्टिक एनिमल्स और वाइल्ड एनिमल्स। सी यहाँ पर कुछ पिक्चर्स बने हुए हैं डोमेस्टिक एनिमल्स के, वाइल्ड एनिमल्स के। आप आप जानते हैं इसमें से कौन कौन से डोमेस्टिक एनिमल हैं और कौन कौन से वाइल्ड एनिमल। हम लोगों को फिल भी यही करना है, कौन से डोमेस्टिक है, कौन से वाइल्ड है। देखो बच्चों, वाइल्ड एनिमल्स वो होते हैं जो जंगलों में रहते हैं, ठीक है, और डोमेस्टिक एनिमल वो हैं जो घर में पाले जाते हैं, जो घर, जो खेतों में भी काम आते हैं, ठीक है। इस तरीके से डोमेस्टिक एनिमल और वाइल्ड एनिमल में दोनों में यही अंतर है। और देखिए, look at the picture, look at the picture at given given below carefully and write W for wild and D for domestic. Also write the name of the animals with the help of the help box. ठीक है, तो ये बच्चों कुछ एनिमल्स के चित्र दिए हुए हैं। हम आइए हम लोग देखते हैं कि कौन से वाइल्ड हैं, कौन से डोमेस्टिक हैं। देखिए टाइगर पहला है, आपको पता है टाइगर जंगलों में रहता है, डेन बना के रहता है, तो टाइगर क्या है, वाइल्ड एनिमल है। शिप डोमेस्टिक एनिमल है। बियर वाइल्ड एनिमल है। लॉयन वाइल्ड एनिमल है, लॉयन तो शेर जंगल का राजा होता है। कैट, कैट डोमेस्टिक एनिमल है, घरों में भी पाली जाती है कैट। और वाइल्ड एनिमल है डियर, जंगलों में पाए जाते हैं। हॉर्स देखिए डोमेस्टिक एनिमल है। और काऊ जो है डोमेस्टिक एनिमल है, काऊ से मिल्क मिलता है हमें, काऊ मिल्क हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। और लास्ट है डॉग। ये देखिए कुछ नाम भी दिए हुए हैं हेल्प बॉक्स में, इसी हेल्प बॉक्स से आपको चूज करके यहाँ पे फिल करना था। ओके बच्चों, पहला क्या दिया था, deer, lion, horse, cat, bear, dog, tiger, cow, sheep. इसमें से ये यहाँ से देखकर आप पिक्चर देख करके तो आप बता सकते हैं कि ये टाइगर है, ये लॉयन है, ये डियर है, कैट, काऊ सब बता सकते हैं। लेकिन आपको जो ये देखना है कि ये वाइल्ड एनिमल है कि डोमेस्टिक एनिमल है, ये आपको देख, देख करके लिखना था। ओके बच्चों, इस तरीके से आपको ये काम करना है। ठीक है बच्चों, अब आइए हम लोग नेक्स्ट नेक्स्ट देखते हैं wild animals, animals with their home. कुछ एनिमल्स और एनिमल्स के होम कैसे होते हैं। ठीक है, ये देखिए यहाँ पर बना हुआ है क्या, एक सेकंड बच्चों, एक सेकंड, ये देखिए एनिमल्स विद their home, इनको एनिमल्स को मैच करना है उनके होम्स के साथ। तो पहले देखिए एनिमल्स में पिक्चर में कौन कौन से एनिमल्स बने हैं, बरो, अस्त, horse, cow, monkey, lion, lion and dog. इस तरीके से इनको एनिमल्स के नेम के साथ मैच करना है उनके होम के साथ। ठीक है, तो ये देखिए पहला क्या है, शेड है।
दूसरा क्या है? बरो। मैंने यहाँ पे मैच नहीं किया है, ये बरो इसमें आएगा, बरो इसमें। देखिए, बरो इसमें, ये बरो है। नहीं, ये बरो है, ये डेन है। थोड़ी सी मिस्टेक हो गई है बच्चों। ये देखिए, ठीक है। पहला क्या है? बरो, है ना? बरो में कौन रहता है? रैबिट। रैबिट देखिए इस तरीके से होल बना के उसी में रहते हैं। Okay, next is horse. Horse का कहाँ है होम? ये अस्तबल है, इसी ये हॉर्स के लिए होता है, यहाँ पे हॉर्स रहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट is cow. Cow देखिए, काउ शेड में रहती है, छाँव बना देते हैं, उसी में काउ रहती है। मंकी, मंकी ट्री में रहता है, ट्री पेड़ों पर ही आर्बोरियल एनिमल्स है, पेड़ पे रहते हैं। लॉयन जो है डेन में रहते हैं, ये देखिए डेन बना है। और डॉग जो है कैनल में रहते हैं। इस तरीके से ये एनिमल्स के होम हैं। बच्चों, ये आप लोग जब मैं वीडियो देखोगे तो आप इसको बुक में भी टिक करके रखोगे, ठीक है। ये पेज नंबर 89 का है। जब जब भी आप वीडियो देखोगे तो ये पेज नंबर ओपन करके साथ साथ में लिखते भी चलोगे, ठीक है। तब आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। ओके बच्चों, इस तरीके से आपको पूरा करना है। ये वाइल्ड एनिमल्स की फ़ोटोज़ में उनके नाम लिखने हैं और ये भी लिखना है कि वाइल्ड है कि डोमेस्टिक। और इधर आपको <clears throat> animals के नाम लिखने हैं और उनके होम्स के साथ उनको मैच करना है। आपको लिखना के कुछ नहीं है, केवल एनिमल के होम लिखने हैं यहाँ पे पेंसिल से, ताकि आपको याद हो जाए। मैंने पेंसिल से इसलिए लिखा है ताकि आपको याद हो जाए कि ये एनिमल्स के होम कौन कौन से हैं, क्योंकि इसमें सिर्फ आपको मैच करना था पिक्चर देख के, ठीक है। लेकिन मैंने लिख दिया ताकि आपको हमेशा याद रहेगा। ओके बच्चों, इस तरीके से आपको करना है और पूरा लिखना है। ओके, वीडियो को ज़रूर देखिएगा, वीडियो आपके लिए है और साथ-साथ में रिवाइज़ भी करते रहिएगा। ओके।